जय जैन बंधुओं, मैं Ravi Jainguruji. आज रविवार और सर्वार्थ सिद्धि योग। देखिए, हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करना होता है तो हम सर्वार्थ सिद्धि योग में आरंभ कर सकते हैं, उसके सफल होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले, मन प्रसन्न रहेगा, सेवकों से तालमेल बैठाएं। क्या करें? श्री मंदिर जी में यथासंभव दान अवश्य दें। वृषभ राशि वाले, नए मित्रों से दोस्ती का दिन दिन कमजोर है। क्या करें? भगवान श्री श्रेयांसनाथ जी का चालीसा पढ़ें। मिथुन राशि वाले, लंबी योजना में निवेश करें, लाभ का अवसर। क्या करें? ज़्यादा से ज़्यादा समय मौन रहें। कर्क राशि वाले, अनजान से दोस्ती से बचें, सुनी बातों में ना आएं। क्या करें? किन्नर अगर दिखाई दें तो उन्हें 10-20 रुपए का दान अवश्य दें। सिंह राशि वाले, राजनीतिक क्षेत्र में लाभ दिखता है, रुके कार्य बनेंगे। क्या करें? पीला रुमाल साथ में रखें। कन्या राशि वाले, पुरानी चिंता दूर होगी, प्रयास करें। क्या करें? दोस्तों को गिफ्ट भेंट करें। तुला राशि वाले, दिन अच्छा है, घर गृहस्थी की में खुशियां छाएंगी। क्या करें? भगवान श्री कुंथुनाथ जी की एक माला फेरें। वृश्चिक राशि वाले, ग्रह अनुकूल हैं, अनावश्यक दौड़ धूप हो सकती है। क्या करें? श्री नमोकार महामंत्र 21 बार पढ़ें। धनु राशि वाले, लंबी दूरी की यात्रा से बचें, नया प्रयोग कर सकते हैं। क्या करें? श्री संभवनाथ जी का ध्यान करें, चालीसा पढ़ें। मकर राशि वाले, पदोन्नति में बाधा आने के चांस, टीका टिप्पणी से बचें। क्या करें? 50 ग्राम लौंग दान करें। कुंभ राशि वाले, सावधान रहें, रुपयों के लेन देन में परेशानी आ सकती है। क्या करें? ओम ह्रीं श्री नेमिनाथ जिनेन्द्राय नमः की माला फेरें। मीन राशि वाले, खरीद फरोख्त से लाभ होगा, नई जिम्मेदारी मिलेगी। क्या करें? घर में खाली हाथ प्रवेश ना करें, कुछ ना कुछ लेकर ही घर में प्रवेश करें। राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की।
देखिए, ध्यान रखिएगा, ठंडा पानी पीने के उपरांत भूल कर भी चाय का सेवन ना करें। अगर आप ठंडा पानी पीने के उपरांत चाय का सेवन करते हैं तो ये स्वास्थ्य के लिए बेहद हानिकारक होता है। अगर आपकी इस तरह की आदत है तो इस आदत को आज से ही बदल दीजिएगा। तो ध्यान रखें, ठंडा पानी पीने के उपरांत चाय बिल्कुल भी नहीं पीनी चाहिए। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है रामचंद्र जैन जी ने दिल्ली से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मैं रत्नों का व्यापार करता हूँ, मगर पिछले दो साल से मेरा काम लगभग बंद ही है। क्या कारण है और मैं क्या उपाय करूँ? देखिए रामचंद्र जी, आपकी कुंडली में पिछले दो वर्षों से ही चांडाल दोष की दशा चल रही है। आपकी कुंडली में चांडाल दोष बना हुआ भी है और वर्तमान में दशा भी वो ही चल रही है। जब कुंडली में चांडाल दोष की दशा चलती है तो निश्चित रूप से ये हमें बहुत परेशानी देती है। और आपका ये जो चांडाल दोष है ये आपके कर्म भाव में बना हुआ है। चांडाल दोष मतलब कुंडली में जब राहु और गुरु एक साथ बैठे हुए होते हैं तो चांडाल दोष बनता है। लेकिन अब परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, बहुत जल्द आपकी ये दशा समाप्त हो जाएगी और निश्चित रूप से आपको एक परिवर्तन दिखाई देगा। तब तक के लिए आप दो उपाय करें। एक तो ओम ह्रीं श्री नेमिनाथ श्री aadinath जिनेन्द्राय नमः की माला फेरें और दूसरा गौशाला में जाकर यथासंभव खल दान करें मंगलवार या शनिवार के दिन। अगर आप ये दो उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से इससे चांडाल दोष का प्रभाव कम होगा और आपकी समस्या कम होगी। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। इसी मंगल भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।